Hi guys, अगर आपको भी कनाडा जाना है, अगर आपका भी सपना हो कनाडा में जाके सेटलमेंट करने का, कनाडा में जाके जॉब करने का और अच्छा खासा इनकम करने का, तो इस वीडियो में आखिरी तक बने रहें, क्योंकि आज मैं आपको ऐसा प्रोग्राम बताने वाला हूं दोस्तों जो इंटरनेशनल मोबिलिटी के तहत आपको जो जॉब मिलने वाली है, जिससे आप जॉब लेने वाले हैं कनाडा में जॉब्स को लेकर के। जी हाँ, अगर आप एट्थ क्लास भी पास हैं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, ठीक है, ग्रेजुएट, कोई भी इस जॉब में अप्लाई कर सकता है। इंटरनेशनल मोबिलिटी के तहत कोई भी एशियन कनाडा में जाके जॉब ले सकता है, चाहे आप पाकिस्तान से हो, इंडिया से हो, बांग्लादेश से हो, श्रीलंका से हो, नेपाल से हो, कहीं से भी हो दोस्तों, इस इंटरनेशनल मोबिलिटी के तहत आप जॉब अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एलएमआई के थ्रू जाते हैं तो जो प्रोसेस है दोस्तों वो मिनिमम तीन महीना से लेके छः सात महीना का समय भी लग सकता है। अब आपके मन में ये हो रहा होगा कि एलएमआई होता क्या है, लेबर मार्केट इम्पैक्ट असेसमेंट, ठीक है, कि वहां पर कितना लेबर चाहिए, क्या-क्या लेबर चाहिए, जो उसका जो असेसमेंट होता है उसको बोलते हैं एलएमआई। और ये प्रोसेस जो है दोस्तों तीन महीने से लेके छः महीना लगता है। जब गवर्नमेंट को पता चला कि इतना समय जब लग रहा है तो उससे बेहतर है कि इंटरनेशनल मोबिलिटी के तहत जिस किसी को भी लेबर का ज़रूरत है, जिस कंपनी को, वो जल्दी हायर कर सकता है। और इसका जो प्रोसेस है दोस्तों ये पंद्रह से बीस, कभी-कभी एक महीने के अंदर ही हो जाता है। तो मैं पूरा प्रोग्राम बताने वाला हूँ इस वीडियो में पूरा, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। अगर आप पहले बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखें, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं हर दिन लेके आता हूं, क्योंकि ये आपका करियर का सवाल है दोस्तों। नमस्कार, मैं हूं अशोक कुमार साहू, करियर कोच, और आज हम बात कर रहे हैं कनाडा में जॉब को लेकर के। दोस्तों, अगर आप जस्ट एट्थ क्लास पास हैं और आपको कोई प्रकार का जॉब नहीं मिल रहा है, या फिर आप काम कर रहे हैं फिर भी आपको कनाडा में जाकर सेटलमेंट करना है, कनाडा में जाकर जॉब करना है, तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए ही है। ठीक है, शुरू करते हैं। कनाडा में जाके जॉब करने का फ़ायदा क्या है सबसे पहले जानते हैं। अगर आप कनाडा जाते हैं तो फ़ायदा क्या है। सबसे पहले बात तो यह है कि आपका इनकम इंडिया से दस गुना ज़्यादा हो जाता है। कोई भी लेबर जॉब में वहाँ पर आप मिनिमम दो लाख से लेके चार लाख महीना में कमा सकते हैं, मिनिमम की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। उसके अलावा अगर आप जितना ज़्यादा मेहनत करते हैं उतना ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। थोड़े दिन के बाद आप पीआर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी पीआर भी अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप कुछ दिन काम कर लिए तो वहाँ पर अपना फैमिली मेम्बर को भी लेकर सेटल हो सकते हैं। तो ये है दोस्तों फ़ायदा। और अगर आप फ्रेशर भी हैं, आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, तब भी आप इस प्रोग्राम के तहत वहाँ पर जा सकते हैं, कनाडा में जाके आप नौकरी ले सकते हैं। अब ये इंटरनेशनल मोबिलिटी के तहत कैसे आप जा सकते हैं तो ध्यान से जानिए। जैसे मैंने लीमा के बारे में बताया कि लीमा होता क्या है, ठीक है, उसका जो प्रोसेस है वो बहुत समय लग जाता है। तो यहाँ पर होता क्या है, कोई अगर कंपनी का ओनर अगर गवर्नमेंट को ये कहता है कि मैंने बहुत दिन हो गया जो वैकेंसीज है मेरे पास, जो लेबर की मुझे ज़रूरत है, उसके लिए मैंने ऐड दिया है, एडवर्टाइजमेंट किया है पूरा अक्रॉस कनाडा में, लेकिन ना तो यहाँ पर कोई लोकल रेसिडेंट जो है अप्लाई कर रहे हैं और ना ही कोई पीआर वाला इसमें अप्लाई कर रहा है, तो मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है। तो इस वजह से गवर्नमेंट ने ये इंटरनेशनल मोबिलिटी का जो प्रोग्राम है ये चालू किया है दोस्तों, जिससे ओनर को ये फ़ायदा होगा कि वो कोई थर्ड नेशन से इमीडिएटली अपना बंदा हायर कर सकता है और जो भी प्रोसेस है वो एक महीने के अंदर करा के वो अपना काम चालू कर सकता है। अगर आप एलएमआई के थ्रू जाते हैं दोस्तों तो उसमें बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन करना पड़ता है, लेकिन ये जो इंटरनेशनल मोबिलिटी का जो प्रोग्राम है दोस्तों, इसमें जो पेपर वर्क वो कम हो जाते हैं क्योंकि उनको बहुत जल्द लेबर की ज़रूरत रहता है। तो दोस्तों कनाडा में अप्लाई करने के लिए डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए, सबसे पहले बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स के बारे में। तो डॉक्यूमेंट्स चाहिए आपको एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का सीवी, वो भी कैनेडियन स्टैंडर्ड में होना चाहिए। दूसरा है आपका कवर लेटर। तीसरा आप जैसे जानते हैं एजुकेशन सर्टिफिकेट, जितने भी आपका चाहे एट हो, चाहे टेंथ हो, चाहे डिग्री हो, जो भी है आपका एजुकेशन के हिसाब से आपका सर्टिफिकेट्स। बाकी दोस्तों आपका पासपोर्ट है और जो भी डॉक्यूमेंट्स है आपके पास वो सब रेडी कर लीजिए। अब आप अप्लाई कैसे करेंगे? अप्लाई करने से पहले जानते हैं दोस्तों कि कौन-कौन सा जॉब का ज़्यादा डिमांड रहता है कनाडा में, जो है होटल मैनेजमेंट प्रोफेशनल्स का, चाहे आप शेफ हो, चाहे वेटर हो, चाहे हाउसकीपर हो, चाहे और भी कोई जॉब कर रहे हो आप होटल में, सारे जॉब्स का डिमांड रहता है कनाडा में। दूसरा है दोस्तों, अगर आप एक फूड डिलीवरी बॉय का काम करते हैं तो आपकी बहुत ज़्यादा डिमांड है। तीसरा है अगर आप बूचर हैं, ठीक है, बूचरी, बूचरी यानी कि जो मटन कट करते हैं ना, उनको बूचरी कहा जाता है, इसका जॉब का बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहता है। चौथा है अगर आप क्लीनर हैं तो आपका भी बहुत ज़्यादा डिमांड है। ट्रक ड्राइवर का बहुत ज़्यादा डिमांड है दोस्तों कनाडा में। टाइल्स मेसन का, वेब डेवलपर का, ठीक है, आईटी टेक्नीशियंस का, फार्म वर्कर का, टाइल्स मेसन का, ठीक है, सिविल इंजीनियर्स का, उसके बाद जो भी कंस्ट्रक्शन लेबर होते हैं दोस्तों, उनका भी बहुत ज़्यादा डिमांड यहाँ पर रहता है। आपको ये देखना है दोस्तों, स्किल स्केर्सिटी के हिसाब से जो भी जॉब जो ज़्यादा वैकेंसीज आते हैं, मैंने बता दिया, इसमें सैलरी कितना मिलता है। तो सैलरी अगर आप घंटे के हिसाब से करेंगे दोस्तों तो घंटे में कम से कम 10 कैनेडियन डॉलर से लेके 12 कैनेडियन डॉलर का सैलरी मिलता है। अगर आप मंथली का बात करें तो 3000 से लेके 8000 कैनेडियन डॉलर का सैलरी होता है। ये डिपेंड करता है आपका पास्ट एक्सपीरियंस, एजुकेशंस और आपका क्या स्किल्स है उसके ऊपर डिपेंड करता है और उस हिसाब से आपको सैलरी भी मिलता है। बात करते हैं कि इसमें एज क्या लिमिट होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आप 18 साल से 55 साल के बीच हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ के यहाँ पर ध्यान रखना है, अगर आप 45 साल के प्लस हैं, अगर आप 40 या 45 प्लस हैं तो आपको अच्छा खासा एक्सपीरियंस बताना पड़ेगा एम्प्लॉयर को, तभी जाके आपका जो प्रोफाइल है उसको कंसीडर किया जाता है, अन्यथा आपको ऐसे रिजेक्ट कर देते हैं। ठीक है, आपको मैं कुछ लिंक दे दूंगा इन डिस्क्रिप्शन में, जहां पर आप जाके देख सकते हैं कि कौन-कौन सा जॉब अभी अवेलेबल है, कहां पर आप अप्लाई कर सकते हैं। और जब आपका प्रोफाइल आप अपलोड करेंगे ऑनलाइन, फिर आपको स्पॉन्सरशिप का लाइन लग जाने वाली है। ठीक है, क्योंकि कनाडा में बहुत ज़्यादा स्केर्सिटी है दोस्तों लेबर का। अगर वहाँ का लेबर मार्केट देखें तो वहाँ पर लेबर मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। और इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश एक ऐसा देश है जहाँ से वो ज़्यादा लेबर को हायर कर सकते हैं। और अगर आप मुझे एशिया के कोई भी कंट्री से देख रहे हैं तो मैं जो वेबसाइट बताने जा रहा हूं दोस्तों, उस वेबसाइट का मदद से आप जॉब अप्लाई करें ताकि आपको जल्द से जल्द कोई स्पॉन्सर मिले और आप अपना जो आईएमपी प्रोग्राम है दोस्तों उसके तहत अपना जॉब आप हासिल कर सकें। दोस्तों यहाँ पर एक वेबसाइट है जिसका नाम है job bank dot E dot C A. इसमें अगर आप अप्लाई करते हैं दोस्तों तो आपको पता चल जाएगा कि क्या-क्या जॉब वहाँ पर अवेलेबल हैं और क्या-क्या सैलरी है। जो मैंने अभी बताया आपको शुरू से आखिरी तक कि क्या प्रोग्राम होता है और किस प्रोग्राम के तहत आप आसानी से कनाडा पहुंच सकते हैं। अगर आपको और ज़्यादा वेबसाइट चाहिए होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि मैं आपके पास और बहुत सारे वेबसाइट लेके आऊँगा। साथ ही साथ आपको अप्लाई करके भी दिखा दूंगा कि कैसे अप्लाई होता है और आपको वहाँ से स्पॉन्सरशिप कैसे मिलता है, ताकि आप आसानी से जॉब ले सकें और आप आसानी से कनाडा पहुंच सकें। तो हालांकि आप Linked In से भी अप्लाई कर सकते हैं, बहुत आसानी से आप Linked In से जॉब ले सकते हैं दोस्तों कनाडा में। फिर भी इसके अलावा और भी आपको वेबसाइट की ज़रूरत है या जहां पर आप अप्लाई कर सकते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर दीजिए। मैं कोशिश करूंगा आने वाले वीडियो में बहुत सारा वेबसाइट को लेकर आने का, जहां पर आप अप्लाई कर सकें और आपका जो जॉब है, जो सपना है कनाडा में जाने का, वो पूरा हो सके। So thank you so much for watching. आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं इसी तरह का एक नया वीडियो में नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।